जब भी किसी को हार्ट अटैक पड़ता है और पेशेंट की Angiography होती है तो उस Angiography में उसके ब्लॉकेजेस पता चलते हैं। ऐसे में उस पेशेंट के अगर ब्लॉकेजेस ज़्यादा होते हैं तो उसको Angioplasty की सलाह दी जाती है, और अगर ब्लॉकेजेस उसकी तीनों नसों में हो या फिर लेफ्ट मेन आर्टरी में हो तो उसको Bypass surgery की सलाह दी जाती है। बेसिकली जब भी किसी को हार्ट अटैक पड़ता है तो हार्ट अटैक का मतलब है कि उसके दिल की नस में ब्लॉक आ गया, तो हम उस वक्त Angiography की सलाह देते हैं। पेशेंट की Angiography करी जाती है, उसकी में जो ब्लॉकेजेस होते हैं वो हम Angiography में देख सकते हैं। उस ब्लॉकेजेस के आधार पर उसका आगे का ट्रीटमेंट डिसाइड होता है। अगर किसी मरीज की एक या दो नस में ब्लॉकेज होते हैं तो उसको Angioplasty की सलाह दी जाती है। अगर किसी मरीज के तीनों नस में ब्लॉक है या लेफ्ट मेन आर्टरी ब्लॉक है और पेशेंट डायबिटिक भी है तो उसको Bypass surgery यानी कि CABG के लिए हम रेफर कर देते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा, और अगर आप मुझे पर्सनली दिखाना चाहते हैं तो आप ESHAN HEART CENTRE Agra में मुझे दिखा सकते हैं। Thank you for watching my video.